Hi guys, welcome to my channel I Umesh. I hope you will fine. तो जैसा कि आप जानते ही हैं कि हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, synthesis. आपके सामने लिखा ही है synthesis मीन्स संश्लेषण करना ना, मीन्स संश्लेषित करना या कहने का मतलब जोड़ना, कंबाइन करना, ठीक ना। इसका अर्थ होता ही है। पिछली क्लास में आप लोग देखे ही हैं, जो नहीं देखे आप लोग पिछली क्लास जाकर जरूर देख लें और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी करते रहें, ठीक ना। तो अब हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, synthesis. जानते ही हो synthesis में सिंपल sentence कंप्लीट हो चुका है। कहने का मतलब synthesis में देते क्या है, एग्जाम में क्या आता है, कोई ना कोई sentence दे देंगे, दो या दो से अधिक होगा, उसको दे देंगे सामने चेंज इनटू सिंपल sentence या चेंज इनटू compound sentence या तो चेंज इनटू complex sentence. हर बार एग्जाम में पूछा जाता है, पता ही है आप लोग को ना, दो या तीन क्वेश्चन हमेशा आते हैं एग्जाम में बोर्ड के। तो क्या वही उसका हम लोग सिंपल sentence पढ़ चुके हैं ना। अब complex sentence हम लोग compound sentence पहले पढ़ लेते हैं, सिंपल के बाद कंपाउंड फिर कॉम्प्लेक्स पढ़ लेंगे, ठीक ना। तो क्या पढ़ेंगे हम लोग, formation of, formation of compound sentence, formation of compound sentence, sentence. अंत तक वीडियो में बने रहिए, आपको compound sentence एक, एक नजर में, एक बार देखने पे compound sentence आप लोग ऐसे बता दोगे, ठीक ना। केवल कॉपी और पेन नहीं उठाना पड़े, केवल देखकर बता दोगे, ठीक ना। केवल एक मिनट का क्वेश्चन देखोगे और आंसर बता दोगे, केवल समझना है बस। पूरी क्लास में बने रहिए आप लोग बस, ठीक ना। तो formation of compound sentence, compound sentence देखो दो रूल, दो, दो तरह से बनता है। तो रूल वन पढ़ने चल रहे हैं हम लोग, rule one, compound sentence rule one. पहला पढ़ेंगे कोऑर्डिनेटर, कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन का प्रयोग करके। किसका? Coordinating, coordinating conjunctions, conjunctions, C O N J U N C T I O N, conjunctions का प्रयोग करके, का प्रयोग करके। तो ये इतना समझ में आया, compound sentence कैसे बनाएंगे, कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन का प्रयोग करके, ठीक ना। अब कोऑर्डिनेट कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन कितने प्रकार के होते हैं, तो क्या बताओगे? कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन ऐसे लिख देना, यहीं से लिख दे रहे हैं कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन, समझ जाना। कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शंस चार प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के होते हैं, ठीक ना, होते हैं। कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के। तो चारों पहले डिस्क्राइब कर देते हैं, एक एक बता देते हैं, उसके बाद चारों बताया जाएगा, ठीक ना। सबसे पहला ए क्या है? Cumulative, क्यूमुलेटिव, क्यूमुलेटिव कंजक्शन, ठीक ना, क्यूमुलेटिव कंजक्शंस, ठीक ना। क्यूमुलेटिव मतलब क्या होता है? जोड़ बताने वाले। कौन से? जोड़ बताने वाले, जोड़ बताने वाले कंजक्शंस। याद रखना हिंदी बहुत जरूरी है। क्यूमुलेटिव मीन्स जोड़ बताने वाले, हिंदी मेन है, ठीक ना, वाले कंजक्शंस, कंजंक्शंस, ठीक ना। क्यूमुलेटिव कंजक्शन ये फर्स्ट वाला है, ठीक ना। अब दूसरा क्या है? बी, बी वाला ले लेते हैं। बी है अल्टरनेटिव। कौन सा? अल्टरनेटिव, बहुत सुने होंगे आप लोग। अल्टरनेटिव कहते हैं ना, अल्टरनेटिव, वैकल्पिक। क्या है? वैकल्पिक, ठीक ना। इसमें विकल्प बताया जाएगा, वैकल्पिक कंजक्शंस, वैकल्पिक कंजक्शन, समझ जाना। और तीसरा बताते हैं, तीसरा है एडवर्सेटिव। थर्ड वाला क्या है? एडवर्सेटिव, एडवर्सेटिव, एडवर्सेटिव मतलब क्या होगा? विरोध बताने वाले। जो एडवर्सेटिव क्या होंगे, हिंदी क्या होगी इसकी? विरोध बताने वाले, विरोध बताने वाले, विरोध बताने वाले कंजक्शंस, ठीक ना। तो कहने का मतलब ये तीन हो गया, क्यूमुलेटिव, अल्टरनेटिव, एडवर्सेटिव। चौथा हम लोग क्या पढ़ेंगे? इलेटिव। क्या है? इलेटिव कंजक्शंस, ठीक ना। इलेटिव मतलब क्या होगा? इलेटिव, ठीक ना। इलेटिव मतलब परिणाम। इसमें क्या बताया जाएगा? हिंदी क्या होगी? परिणाम। यही मेन है हिंदी, ठीक ना। परिणाम बताने वाले, बताने वाले कंजक्शन मतलब संयोजक, ठीक ना। कहने का मतलब कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन से जोड़ा जा, बना, बनता है जो compound sentence है। केवल यही याद रखो, इसी चार रूल, जो चार रूल है केवल सिंपल पांच मिनट में आप लोग सब सारा खत्म कर दोगे, केवल क्वेश्चन को देखोगे आंसर बता दोगे compound sentence का, ठीक ना। तो समझना केवल क्या है, पहला क्या है, इतना याद रखो। सबसे पहला क्या है? क्यूमुलेटिव, जोड़ बताने वाले कंजक्शन। मीन्स जब लगे sentence को कोई ना कोई घटना, कोई मीन्स जोड़ा, कहने का मतलब कोई ना कोई एकदम सिंपल सी घटना हो, कोई साधारण सी बात कही हो गई हो, तो क्यूमुलेटिव कंजक्शन का यूज कर दोगे। अभी बताएंगे क्यूमुलेटिव कंजक्शन होता क्या है, क्या क्या आता है इसमें, ठीक ना। और दूसरा, जब लगे कि कोई विकल्प बताया जा रहा है, जैसे विकल्प दिया रहता है, या तो फर्स्ट वाला करो या तो सेकंड वाला, या तो घर पे रहो या तो स्कूल जाओ, ठीक ना। तो ऐसे कुछ ना कुछ होता है, जब विकल्प बताया जाएगा तब उसमें से कोई एक कंजक्शन यूज करोगे, अभी बता रहे हैं, ठीक ना। और तीसरा, जब लगे कि क्या बता रहे हैं, एडवर्सिटी, विरोध हो रहा है, दो sentence देंगे, दोनों में क्या होगा, लगे कि जब विरोध हो रहा है तब क्या करोगे, कोई ना कोई एक कंजक्शन का यूज कर दोगे जब दोनों sentence में विरोध होगा। और चौथा, जब परिणाम बताया जाए, दो sentence होंगे, जब कोई परिणाम बताया जाएगा तो उसमें क्या बता दोगे, कोई एक कंजक्शन यूज कर दोगे, अब बता रहे हैं, ठीक ना। तो हम सबसे पहले हम लोग पढ़ रहे हैं क्यूमुलेटिव कंजक्शन का प्रयोग करके। सबसे पहले क्या पढ़ेंगे इसमें, क्यूमुलेटिव कंजक्शन का प्रयोग करके। तो क्यूमुलेटिव कंजक्शन होता क्या है कि क्या क्या आता है इसमें, याद रखना। मेन चीज क्या है याद रखना, ये क्यूमुलेटिव कंजक्शन याद रखना, यहीं पे लिख दे रहे हैं, या तो एंड, मेन चीज क्या है, या तो एंड आ जाएगा, या तो एज वेल एज आ जाएगा, या तो नॉट ओनली बट आल्सो, ठीक ना, ऐसे, ठीक ना, क्या नीचे लिख दे रहे हैं सारा इसको, या तो एंड आएगा, या तो एज वेल एज आएगा, या तो नॉट ओनली बट आल्सो। क्या क्या आएगा बताए ही, एंड आ जाएगा, या एज वेल आ जाए, एज आ जाएगा, एज वेल एज आ जाएगा, या नॉट ओनली, यहाँ पे बीच में डॉट डॉट मतलब कोई ना कोई शब्द होगा, उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, बट आल्सो। कहने का मतलब इस तीन में से कोई एक कंजक्शन, तीन कंजक्शन है, फर्स्ट वाला एंड है, दूसरा ये है, थर्ड ये, ये है, तो तीन में से कोई एक कंजक्शन का यूज करके एकदम से एक क्यूमुलेटिव मीन्स जोड़ बताने वाले कंजक्शन बता दोगे, ठीक ना। तो एग्जाम्पल समझना अब आप लोग, एग्जाम्पल ले रहे हैं, जैसे कह दिए एग्जाम्पल है he took my pen yesterday, he return today. जैसे कह दिए he took my phone yesterday, yesterday, और दूसरे में बता दिए ही रिटर्न्ड इट टुडे। तो यहाँ पे समझना, केवल एक कंजक्शन याद रखो, जब लगे दोनों समान sentence है, कोई सिंपल है, दोनों में केवल केवल कोई बात कही जा रही है, तो इसमें तीन में से कोई एक कंजक्शन याद रखो, तो हमेशा याद रखना केवल एक शब्द याद रखना एंड। जब लगे कि समानता है दोनों में, दोनों जोड़ बताई जा रही, सिंपल सी एक कोई बात कही गई है, तब क्या करोगे, केवल इसमें क्या लगा देना है, एंड। कैसे हो जाएगा, ऐसे हिंदी निकाल लो, क्या बताए, पूरा synthesis में याद रखो हिंदी निकालना, अगर हिंदी निकाल लिए तो अपने आप sentence बन गया। ऐसे दे देंगे, सामने कह दिया जाएगा चेंज इनटू compound sentence, कोई sentence दे देंगे, केवल इतना बताया जाएगा चेंज इनटू compound sentence. तो क्या कर दोगे कंपाउंड बनाने के लिए, कंबाइन यहाँ पे लिखना, ये इसे बोलते हैं सेपरेट और इसे बोलते हैं कंबाइन, ठीक ना। तो क्या करोगे, ऐसे हिंदी, हिंदी निकाल रहे, he took my phone yesterday, वह कल मेरा फोन लिया और आज इसे वापस कर दिया, हिंदी निकाल लिया गया, वह कल मेरा फोन लिया और इसे आज वापस किया, बन गया ना, और निकला बीच में लगा दो एंड, ठीक ना, क्या बन जाएगा, he took my phone yesterday, yesterday, ठीक ना, यस्टरडे एंड, यहां पे क्या लगा दिए, एंड। देखो ध्यान देना, कई सारे टीचर क्या बताते हैं, ऐसे भी हो सकता है, इसे डरना मत, या बुक में भी ऐसे दिया रहता है, केवल तुम लोग क्या करो, हम बत, क्या बता रहे हैं, यहाँ फुल स्टॉप की जगह एंड लगा दो, पूरा का पूरा वही लिख दो, क्या, ही रिटर्न्ड Returned it today, ये ऐसे बन गया। नहीं तो तुम लोग ऐसे भी कर सकते हो, एंड यहाँ पे लगा दो, ये सब्जेक्ट भी हटा सकते हो, क्या बन जाएगा फिर, एंड रिटर्न इट टुडे। कहने का मतलब दोनों टाइप बना दो, दोनों भी सही है, ठीक ना। तो यही याद रखना, यहाँ पे क्या लग गया, एंड, चूंकि एंड निकला और निकला, एंड लगा दिए। हाँ, यहीं पे क्या एंड की जगह, जो एंड है, एंड की जगह क्या लगा सकते थे, एज, एज वेल एज का भी यूज कर सकते हो, यहीं पे लग जाएगा, इसका मतलब भी क्या हो जाएगा, और, ठीक ना। He took my phone yesterday, वह कल मेरा फोन लिया और उसे आज वापस किया। कहने का मतलब चाहे तो एंड लगा दो, चाहे तो एज वेल एज लगा दो। लेकिन अगर मान लो तुमको यूज करना है नॉट ओनली बट आल्सो का, तब क्या करोगे, ये sentence ऐसे बनेगा। कैसे बनेगा ध्यान समझना, ये ऐसे बन जाएगा, ही, कहने का मतलब सब्जेक्ट के बाद क्या लिख दो, नॉट ओनली, ये सब्जेक्ट के बाद क्या लिख दिया जाएगा, नॉट ओनली। उसके बाद ये पूरा यहां तक लिखा जाएगा, not only took my phone, phone yesterday, yesterday. अब यहाँ पे जो फुल स्टॉप रहेगा, यहाँ पे क्या लगा दिया जाएगा, बट ऑल्सो। क्यों, देखो यहाँ पे दिया गया है ना नॉट ओनली, फिर डॉट डॉट कोई शब्द रहेगा, फिर यहाँ बट ऑल्सो। तो वही चीज, कहने का मतलब सब्जेक्ट होगा। अगर कोई हेल्पिंग वर्ब होती तो हेल्पिंग वर्ब के बाद ये लगता, लेकिन हेल्पिंग वर्ब नहीं है, मेन वर्ब है, तो कहने का मतलब सब्जेक्ट के बाद हेल्पिंग वर्ब होगी, हेल्पिंग वर्ब के बाद ये लगेगा। उसके बाद लिख लिए, जहां फुल स्टॉप रहेगा वहां बट ऑल्सो लगा के जो पूरा का पूरा यहाँ पे हमको लिख देना है, ही रिटर्न इट टुडे। उम्मीद है समझ में आ रहा होगा। अगर समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करते रहें और दोस्तों के साथ भी शेयर करते रहें। एक आध एग्जाम्पल से और समझा देते हैं आप लोग को। दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कह दिए, एग्जाम्पल ले लिए, जैसे he was marked absent, he was turned out of the class, he was marked, marked absent, he was marked absent. फिर दूसरे में बताए he was turned out of the class, he was turned out of the class. तो यहीं पे समझना, ऐसे समझ जाओ, मेन क्या है समझना। देखो यहाँ पे समझ में आया, हिंदी निकाल लो, अपने आप आ गया। He was marked out of, out of, marked absent, he वह वाज था, मार्क्ड एब्सेंट, कहने का मतलब उसे एब्सेंट किया गया, एब्सेंट चिन्हित किया गया, एब्सेंट किया गया और उसे क्लास से बाहर किया गया। और अपने आप आ गया, उसे, उसे एब्सेंट किया गया और उसे क्लास से बाहर किया गया। तो चाहे तो एंड लगा दो या तो यहीं पे एज वेल एज लगा दो। अब नॉट ओनली लगाना है तो उसे ना ऐसे बनेगा, नॉट ओनली लगा है तो नॉट ओनली, ठीक ना। कहने का मतलब यहाँ पे हम एंड लगा दिए, पहले तो एंड लगा दो, क्या बन गया, ये सिंपल sentence बन गया, he was marked absent, he was marked एब्सेंट, उसे एब्सेंट किया गया, और he was turned out of the class, उसे क्लास से बाहर किया गया। या यही एंड की जगह बताए ना, यहीं पे क्या लगा दो, एज वेल एज लगा दो, ये भी करेक्ट है, एज वेल एज लगा दिए, पूरा वैसे लिख दो। या बताए ना, या हमको क्या लगाना हुआ, नॉट ओनली बट आल्सो लगाना हुआ, तो क्या लगाओ, कैसे लगाओगे, ध्यान देना। मीन्स यहाँ पे सब्जेक्ट के बाद, सॉरी हेल्पिंग वर्ब है, बताए हेल्पिंग वर्ब होगी तो हेल्पिंग वर्ब के बाद लगेगा ही वाज नॉट ओनली, यहाँ हो जाएगा। जो फुल स्टॉप है यहाँ पे क्या हो जाएगा, बट ऑल्सो। हिंदी क्या हो जाएगी, he was not only mark absent, उसे ना केवल एब्सेंट किया गया बल्कि, हिंदी क्या हो जाएगी, बल्कि उसे क्लास से बाहर भी किया गया, ठीक ना। तो ये था हमारा सिंपल क्यूमुलेटिव कंजक्शन, उम्मीद है समझ में आ रही होगी, ठीक ना। तो फिर कहने का मतलब मेन यही है कि उसकी हिंदी निकाल लो, हिंदी निकालने पे जो आ जाए ऐसे ही जोड़ते रहोगे तो अगर और आ जाए तो एंड लगा दो, या एज वेल एज लगा दो, या तो नॉट ओनली बट आल्सो। लेकिन इसमें से केवल एक शब्द याद रख लो जो हमेशा एंड अकेले याद रख लो, इससे भूल जाओ, उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक ना। तो कहने का मतलब जब जोड़ बताया जाए क्यूमुलेटिव कंजक्शन हो तो केवल एंड का यूज एंड केवल याद रखो। तो आगे दूसरा रूल बता रहे हैं आप लोग, तब तक इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हाँ, तो फर्स्ट वाला हो चुका है, अब देखते हैं बी, ठीक ना। क्यूमुलेटिव कंजक्शन का यूज आप लोग अच्छे समझ में समझ लिए, आपके अच्छे समझ में आ गया, ठीक ना। तब हम लोग देखते हैं दूसरा रूल। तब तक आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दे कर दीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए, ठीक ना। और वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक और सब्सक्राइब भी कर दें। तो अब हम नेक्स्ट रूल पढ़ रहे हैं और हमारी पिछली क्लास सिंपल सेंटेंस वाली हो ही चुकी है, आप लोग पीछे जाकर देख लीजिए पिछली क्लास में। आगे देखते हैं हम लोग रूल, हाँ ए हो चुका था ना, एक क्यूमुलेटिव हम लोग पढ़ लिए, ठीक ना। क्यूमुलेटिव, क्यूमुलेटिव कंजक्शन मीन्स जोड़ बताने वाले पढ़ लिए आप लोग ना, जोड़ बताने वाले वाले कंजक्शन, जोड़ बताने वाले कंजक्शंस पढ़ लिए इसको, ठीक ना। तो अब हम लोग को पढ़ना है बी, बी कौन सा पढ़ेंगे, क्या लिखे थे, अल्टरनेटिव, वैकल्पिक। क्या पढ़ना है हमको, अल्टरनेटिव, अल्टरनेटिव मतलब वैकल्पिक, वैकल्पिक कंजक्शंस, कंजक्शंस, ठीक ना। तो वैकल्पिक ऐसे ही दिख रहा है, वैकल्पिक समझ में आ रहा है हिंदी से, मीन्स इसका हिंदी जान लिए ना, वैकल्पिक, अल्टरनेट मतलब विकल्प। इसमें क्या होगा, पूरे सेंटेंस देख करके ही पता चलेगा कि विकल्प बताया जा रहा है। जैसे अब इसमें देखो पहले मेन क्या है, इसमें ये देख लो कौन सा कंजक्शन लगाओगे, या तो आर, हमेशा याद रखना एक शब्द क्या है, या तो आर होता नहीं, ऐसे ही ऑप्शन दिया रहता है कोई चीज तो आर देते हैं, फर्स्ट आर सेकंड, कोई एक क्वेश्चन देंगे फिर आर दे देंगे, या, या तो दूसरा क्वेश्चन दे देंगे ऐसे। तो या तो आर लगा दो या तो अदरवाइज, याद रखना क्या, अदरवाइज, या आइदर लगा सकते हैं। क्या? आइदर डॉट डॉट करके कोई शब्द रहेगा फिर आर, या तो neither nor, neither dot dot करके नार। कहने का मतलब इसमें से कोई एक कंजक्शन का यूज कर सकते हो इस जो दिया गया है, ठीक ना। या तो आर लगा सकते हो, अदरवाइज आइदर आर या नाइदर नार, इसमें से कोई एक कंजक्शन याद रखना बस जब विकल्प बताया जाए। तो एग्जाम्पल समझते हैं हम लोग, ध्यान समझना, बहुत अच्छे समझ में आने वाला है आप लोग के। सबसे पहला देखते हैं, जैसे कह दिए come with me, come with me, full stop, stay at home, stay at home. तो समझना क्या कह रहे हैं, कोई कह रहा है कम विथ मी, मेरे साथ चलो या मेरे साथ आओ, कह रहे हैं कि स्टे एट होम, घर पर रहो। ऐसे समझ में आ रहा है। कम विरोध मीन्स दोनों में क्या विकल्प बता रहे हैं ना, कि या तो मेरे साथ चलो या घर पे रहो। हिंदी में अर्थ निकाले कि क्या बताए, मेरे साथ चलो या घर पे रहो, ऐसे ही समझ में आ रहा है, मेरे साथ चलो या घर पे रहो, या कह दिए तो या कह रहे हो तो यहीं पे क्या करना, सिंपल सी बात समझो, यहाँ पे आर लगा दो, बन गया एक compound sentence, come with me और स्टे एट होम। या यहीं पे अदरवाइज लगा दो, क्या बन जाएगा, अदरवाइज भी लगा सकते हो यहीं पे, अदरवाइज। तो हिंदी में अर्थ क्या निकला, कम विथ मी, मेरे साथ चलो, अन्यथा घर पर रहो। कहने का मतलब चाहे तो या चाहे तो अन्यथा लगा दिए, दोनों में से कोई भी करेक्ट है, ठीक ना। और इधर आइदर आर कैसे लगेगा, आइदर लगाना है तो शुरू में ही लग जाता है आइदर, क्या, either come with me, come with me, ठीक ना, कम विथ मी और यहाँ पे बीच में देखो आइदर आर, आइदर शुरू में लगा, डॉट डॉट की जगह ये शब्द आया, फुल स्टॉप की जगह आर लग जाएगा, फिर जो बचा है लिख दो स्टे एट होम। हिंदी में जो आइदर होता है, आइदर का अर्थ होता है या तो, या तो, और आर का मतलब या होता है, जानते ही हो। तो हिंदी अर्थ निकाले तो क्या, या तो मेरे साथ आओ, मेरे साथ चलो, या घर पर रहो। तो कहने का मतलब चाहे तो आर लगा सकते हो, चाहे तो अदरवाइज लगा सकते हो, चाहे तो आइदर आर. हाँ, नाइदर नार का यूज यहाँ पे नहीं कर सकते। नाइदर नार का यूज होगा कहाँ, अभी एक sentence बताते हैं। कहने का मतलब जब sentence पूरी तरह से फर्स्ट वाला भी निगेटिव हो, सेकंड वाला भी निगेटिव हो, तब नाइदर नार का यूज होता है। तो एक sentence ए वाला और ले लेते हैं, जैसे कह दिए, कह दिए मेक हेस्ट, क्या बोल दिए, मेक हेस्ट, मेक हेस्ट, जल्दी करो, ठीक ना। Make haste, we shall miss the train, we shall miss the train, miss the train. जैसे कह दिए make haste we shall miss the train, तो मेक हेस्ट मतलब होगा जल्दी करो, मेक हेस्ट मतलब जल्दी करो। फिर बताया we shall miss the train, हम ट्रेन छोड़ देंगे या हमसे ट्रेन छूट जाएगी। तो ऐसे हिंदी निकालो, जल्दी करो या ट्रेन छूट जाएगी, जल्दी करो अन्यथा ट्रेन छूट जाएगी। और वो निकालो आइदर आर, या तो जल्दी करो या ट्रेन छूट जाएगी। तो कहने का मतलब यहीं पे आर लगा दो, आर क्या बन गया, make haste or we shall miss the train बन गया ना, जल्दी करो या ट्रेन छूट जाएगी। या तो यहीं पे अदरवाइज लगा दो, अदरवाइज जल्दी करो अन्यथा हमसे ट्रेन छूट जाएगी। और आइदर आर से कैसे बनेगा, शुरू में ही आइदर लगा देना है, बताए ना, आइदर मेक हेस्ट क्या हो जाएगा, either make haste otherwise, sorry or क्या हो जाएगा, आइदर मेक हेस्ट आर, यहाँ पे क्या लग गया, or we shall, we shall miss the train, the train. तो ऐसे कह दिए। तो कहने का मतलब ये समझ में आ गया होगा आप लोग के, कहने का मतलब चाहे तो आइदर लगाओ, चाहे तो आर लगाओ, चाहे तो अदरवाइज लगाओ, चाहे तो आइदर आर। नाइदर नार के लिए एक एग्जांपल हम ले लेते हैं यहाँ पे, ठीक ना। नाइदर नार के लिए आप लोग के ही बता दे रहे हैं एक एग्जांपल लेके, ठीक। नाइदर नार के लिए एक एग्जांपल समझ में आ जाने वाला है आप लोग के। जैसे कह दिए यहाँ पे ले लिए, जैसे कह दिए you can not, can not solve this question, this question, ऐसे कह दिए you can not solve this question. अब यहीं पे बता दिए your brother, your brother also can not, can not solve this question, solve this question, ऐसे कह दिए, ठीक ना, क्वेश्चन। तो कहने का मतलब sentence से ही देख के पता चल रहा होगा कि पूरी तरह से निगेटिव कह रहे हैं तुम इस प्रश्न को नहीं हल कर सकते, तुम्हारा भाई भी इस प्रश्न को नहीं हल कर सकता। देखो पूरा sentence निगेटिव है, पहला वाला भी दूसरा वाला। तब यहाँ पे नाइदर नार, यहाँ पे आर भी नहीं लग सकता, अदरवाइज भी नहीं लग सकता और आइदर आर भी नहीं लग सकता। तो केवल क्या लगेगा, केवल नाइदर नार। समझना, नाइदर का मतलब होता है ना तो, नाइदर का मतलब होगा ना तो, और इसका मतलब नार का मतलब ना, जान लो। आइदर का मतलब या तो, या तो, और इसका मतलब या। तो यहीं पे समझना, नाइदर नार यहाँ पे यूज होगा जब लगे कि पूरा का पूरा sentence निगेटिव होगा, ठीक ना। जैसे कह दिए you can not go to Delhi, your father also can not go to Delhi, ठीक ना। तो भी लगा कि पूरा sentence निगेटिव है तब नाइदर नार का यूज होता है। तो क्या करोगे, कैसे बनाओगे, नाइदर का यूज हमको शुरू में कर देना है, नाइदर लगा दिए मतलब ना तो, क्या बताए, ना तो, neither you can solve this question, ना तो तुम इस प्रश्न को हल कर सकते हो। यहाँ पे क्या लगा दिए, नॉर, मतलब ना ही, ना ही तुम्हारा भाई इस प्रश्न को हल कर सकता है, ठीक ना। बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा, उम्मीद है, ठीक ना। तो एक आध एग्जाम्पल बताए ना, जैसे यहीं पे होता you can not go to Agra, you can not go to Agra, your father can not also can not go to Agra, means तुम भी आगरा नहीं जा सकते और तुम्हारा भाई भी आगरा, तुम्हारे पिताजी भी आगरा नहीं जा सकते। तो यहीं पे लगा देते नाइदर, मतलब ना तो तुम्हारा भाई, ना तो तुम आगरा जा सकते हो, ना तो तुम्हारे पिताजी आगरा जा सकते हैं। कहने का मतलब जब पूरा sentence निगेटिव होगा तब वहां पे नाइदर, शुरू में नाइदर और ना, बीच में नार का यूज होता है और कुछ भी नहीं लगेगा, ठीक ना। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हाँ, तो आज की क्लास हम यहीं पे समाप्त करते हैं और अगर वीडियो अच्छी लग रही तो आप लोग चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते रहें और दोस्तों के साथ भी शेयर करते रहें। जय हिंद दोस्तों।